कोरियन फिल्म आउटलॉज के रीमेक में काम करेंगे सल्मान खान बॉलेवुड के दबंग स्टार सल्मान खान कोरियन फिल्म के रीमेक में काम करते नजर आ सकते हैं सल्मान खान इस समय फिल्म दबंग टीन की शूटिंग में व्यस्ट हैं इसके बाद सलमान फिल्म इशालह हमें काम करने वाले थे लेकिन फिल्म ठंडे बस्ते में चली गई सलमान ऐसी फिल्म करना चाहते हैं जिसकी शूटिंग और पोस्ट प्रडक्शन वर्क में ज्यादा समय नहीं लगे चर्चा है कि सलमान एक कोरियन फिल्म आउटलॉज का हिंदी रीमेक करने जा रहे हैं आउटलॉज में एक्शन तो है ही साथ ही ऐसी कहानी और किرदार है जो सलमान की पर्सनौलिटी को मैच करेगा कहा जा रहा है कि फिल्म को हिंदी में बनाने के राइट्स खरीद लिये गए हैं और फिलहाल फिल्म को भारतिय दर्शकों की पसंद के अनुरूप लिखा जा रहा है बताया जा रहा है कि सल्मान के पिता सलीम खान भी स्कृत्प में रूचे ले रहे हैं और उन्होंने भी कुछ सुझाव दिये हैं इस फिल्म का निर्देशन प्रभुदेवा करेंगे फिलहार तेजी से काम किया जा रहा है ताकि एद 2020 तक फिल्म रिलीज हो